मित्रों, मैं आज एक घने जंगल में आया हूँ। देखें, इस तरह से इस पे बहुत सारी बेलें लटकी हुई हैं, पेड़ों पे भी हैं। तो मैं आपको एक विशेष जानकारी देने जा रहा हूँ, जिनको परम मानसिक शांति चाहिए। ये दूसरा उपाय है। इससे पहले मैंने नदी पर बैठकर ध्यान करने के लिए बोला था। अब मैं आपको एक बहुत ही गजब का मानसिक शांति के लिए उपाय बताने जा रहा हूँ। ये मित्रों पेड़ पर चढ़ी हुई, ये देख लीजिए मित्रों, ये पेड़ पर चढ़ी हुई एक उल्टी बेल है जिसमें तीन टर्न हो और लगभग वो, अब आप देख रहे हैं ये तीन टर्न है, एक दो तीन, इतनी लंबाई की अगर कोई उल्टी बेल अपने घर में रखेगा तो न केवल उस व्यक्ति के लिए बल्कि पूरे घर के लिए परम मानसिक शांति मिलेगी। ये देख लें एक बार फिर, ये मेरा जंगल है जिसमें मैं घने जंगल में आया हूँ और ये मुझे मिली है। लोग पूछते रहते हैं तो मैं बताता रहता हूँ। इसके बाद में मैं विद्यार्थियों के लिए किस तरह से उपाय करेंगे जिससे कि उनका मन पढ़ने में लगेगा, तीसरा एपिसोड बनाऊंगा। तो ये मित्रों अति दुर्लभ उल्टी बेल है, कभी-कभी हमको दिखाई देती है तो हम दिखा देते हैं। आज मुझे मिल गई तो आपको दिखा रहा हूँ। देखो मित्रों, ये है, इस तरह के तीन जो टन होंगे उतनी लंबाई की, और पुरानी अगर होगी तो और भी अच्छा रहेगा। तो मित्रों ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार, नेत्रपाल दुर्गादास KUSHWAHA कल्याण।